हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? स्टूडेंट्स, मैं आशा करता हूं आप लोग सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम अपना चैप्टर नंबर थर्टीन पढ़ रहे हैं और चैप्टर नंबर थर्टीन में एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट टू को आज हम देख लेते हैं। और स्टूडेंट्स, ये एक्सरसाइज आपकी एनसीईआरटी सेक्शन से ली गई है, एनसीईआरटी कॉर्नर जिस जो आपकी बुक में दिया दे रखा है वहाँ से ली गई है। तो हम लोग आज अपना क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। A metal pipe is seventy seven centimetre long, the inner diameter of a cross section is four centimetre, the outer diameter being four point four centimetre. ठीक है, तो आपको इसमें तीन चीज़ें बतानी है। Inner C S A, C S A मतलब covered surface area, outer C S A, outer C S A मतलब आउटर कवर्ड सरफेस एरिया और T S A total surface area. ये तीन चीज़ें आपको बतानी है। तो स्टूडेंट्स, हम लोग अपना ये फिगर देख लेते हैं। तो फिगर यहाँ पे मैंने आपके लिए बनाया है, तो इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ से हम देख लेते हैं, यहाँ से स्टूडेंट्स, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये आपकी इनर रेडियस है। तो इनर डायमीटर कहाँ से कहाँ तक होगा? ये आपका इनर डायमीटर यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये इनर डायमीटर यहाँ से और ये यहाँ तक, ये इनर डायमीटर आपका फोर सेंटीमीटर दे रखा है। तो इनर रेडियस यहाँ से यहाँ तक की कितनी होगी, जिसको मैंने स्मॉल are से डिनोट किया है, ये आपकी टू सेंटीमीटर हो गई है। ठीक है, अब स्टूडेंट्स आउटर डायमीटर की बात करते हैं तो आउटर डायमीटर यहाँ से लेकर के, यहाँ से लेकर के और ये आउटर डायमीटर यहाँ से लेकर के यहाँ तक है। कहने का मतलब ये जो इसकी थिकनेस जो है ये भी इसमें शामिल हो रही है, पाइप की जो थिकनेस है ना वो इसमें शामिल हो रही है। तो आउटर डायमीटर जो आपका four, four point four centimetre यहाँ पे दे रखा है, यहाँ से फोर पॉइंट फोर सेंटीमीटर दे रखा है आउटर डायमीटर। तो इसके बाद आउटर जो रेडियस रहेगी हमारी, ठीक है, उसको कैपिटल आर से मैंने लिखा है और कैपिटल आर से लिखा है तो आउटर रेडियस के लिए हम इसका आधा करना पड़ेगा, तो ये कितना हो जाएगा टू पॉइंट टू सेंटीमीटर। ठीक है, तो स्टूडेंट्स इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब स्टूडेंट्स क्या करते हैं, हम लोग अपना ये इसका जो थोड़ा सा लिखने का काम कर लेते हैं, तो आंसर यहाँ से लिखना स्टार्ट करता हूँ मैं। फर्स्ट पार्ट को, सेकंड पार्ट को, थर्ड पार्ट को अलग अलग से हम लोग सोल्व करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं क्या कर, क्या करता हूँ, inner, inner radius, inner radius को मैं स्मॉल are से लिखता हूँ। इनर रेडियस आपकी कितनी हो जाएगी, टू सेंटीमीटर। इसी तरह से आउटर रेडियस आपकी कितनी होगी, आउटर रेडियस को मैं कैपिटल आर से लिखता हूँ, वो आपकी टू पॉइंट टू सेंटीमीटर होगी, यहाँ से टू पॉइंट टू सेंटीमीटर। उसके बाद यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग, height of pipe, height of pipe, ठीक है, ये लेंथ ऑफ पाइप है या इसको हाइट भी बोल सकते हैं, तो हाइट ऑफ पाइप इसको मैं एच डिनोट करता हूँ और ये कितनी है आपकी सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर, ये सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर हो गई है। ठीक है, इतना काम तो आपको तीनों पार्ट्स में करना ही है। ठीक है, अब हम फर्स्ट पार्ट को देख लेते हैं। फर्स्ट पार्ट में क्या है, इसमें फर्स्ट पार्ट में हम हमारा inner C S A, inner इनर सी एस ए यानी inner curved surface area C S A. तो इसका फार्मूला क्या रहेगा, टू पाई आर एच। यहाँ पे आर का हमें ध्यान रखना है, इनर है ना, तो इनर में छोटे आर को लेना है। तो यहाँ पर हम अपनी जो वैल्यू है उसको देख लेते हैं। तो यहाँ से टू तो ऐसे कैसे, पाई कितना रहेगा आपका twenty two by seven, R कितना आपकी बार, छोटा आर आपका टू और एच कितना है सेवेंटी सेवन है, तो सेवन से ये कट जाएगा, ये इलेवन आ गए। अभी क्या होगा, इसको यहाँ से जब करते हैं तो ये कितने हो गए, चवालीस दूनी अठासी हो गए। अठासी को जब ग्यारह से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कितने आते हैं, यहाँ पर हम करके देख लेते हैं, एटी एट और ये एटी एट, एट हो गया, आठ सोलह हो गए और ये नौ सौ अड़सठ हो गए, नाइन सिक्स एट और ये सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो ये इनर सी एस से पहला इसका जो है वो हमारा आ गया है। अभी करते हैं आउटर सी एस सी की बात। ये सेकंड पार्ट आपका यहाँ से हो जाएगा। सेकंड पार्ट में outer C S A, outer C S में हमारा क्या रहेगा, टू पाई आर एच। अब की बार यहाँ हमने आउटर है ना, तो आउटर में कैपिटल आर को लिया क्योंकि आउटर रेडियस है वो कैपिटल आर से हमने दिखाई है। तो यहाँ से टू पाई आपका ट्वेंटी टू बाई सेवन। अब की बार आर कितना रहेगा, टू पॉइंट टू है ना, तो ये क्या कर, क्या कर देता हूँ मैं, ये कर देता हूँ टू पाई आर और एच कितना, ये सेवेंटी सेवन रहेगा। तो सेवन से फिर मैं इसको कट कर देता हूँ, ये कितना आ गया आपका इलेवन आ गया। अभी कुछ और कट तो होगा नहीं, तो यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। देखो यहाँ से इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो बाईस को बाईस से करते हैं तो चार सौ चौरासी आ गए, चार सौ चौरासी, ठीक है। और ये मल्टीप्लाई टू रह गया और इसको टू को और इसको कर देता हूँ तो यहाँ से कितना आ जाएगा, ये ट्वेंटी टू आ गया, इलेवन और टू को किया तो ट्वेंटी टू आ गया। अब इसको भी यहाँ से मल्टीप्लाई कर दे, करके देख लेते हैं, फोर एट फोर और इसको ट्वेंटी टू से करते हैं तो आठ चार दूनी आठ हो गए और आठ दूनी सोलह हो गए, चार दूनी आठ एक नौ हो गए, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ से इसको करते हैं तो ये एट सिक्स नाइन आ गया, तो एट आठ और छः चौदह हो गए, नौ छः पंद्रह एक सोलह हो गए, ठीक है, और नौ एक दस हो गए, तो जस्ट दस छः सौ अड़तालीस आ गए। तो यहाँ से इसका हो जाएगा दस छः सौ अड़तालीस। अभी पॉइंट कहाँ लगेगा, क्योंकि इसके नीचे यहाँ पे टेन है, तो यहाँ पे इसको जब आगे सब सोल्व करते हैं तो दस छः सौ अड़तालीस हो गया, तो एक के बाद यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा, तो one thousand six, one thousand sixty four point eight, ठीक है, one thousand sixty four point eight और ये स्क्वायर सेंटीमीटर हो जाएगा। इसके बाद स्टूडेंट्स टी एस सी की बात आती है। थर्ड पार्ट में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे थर्ड पार्ट हमारा है टी एस सी, तो T S C of pipe.
टी एस ओ फाइव के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर फिर मैं आपको एक फिगर दिखा देता हूँ, ये फिगर देख देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये एक रिंग बन रहा है ऊपर, ये यहाँ पे एक रिंग बना हुआ है, यहाँ से ये रिंग है, यहाँ से ऊपर एक रिंग है, ठीक है। एक तो ये वाला रिंग है और एक रिंग ऐसे ही नीचे बन रहा है, यहाँ से ये वाला रिंग है, ठीक है। इन दोनों रिंग्स का आपको एरिया और इंक्लूड कर लेना है। ये रिंग्स आपके रिंग यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, तो इन रिंग्स का आपको एरिया इंक्लूड कर लेना है, ठीक है। अभी हम लोग अपना इसको थोड़ा छोटा करके देख लेते हैं, तो छोटा करेंगे तो इसको फिर देख लेते हैं यहाँ से। अभी इसका टी एस ए का टोटल सरफेस एरिया यानी inner surface area, outer surface area, दो रिंग है उनका सरफेस एरिया। तो टी एस ए का क्या होगा, तो पहले तो inner inner C S A plus outer C S A और plus both rings, plus both rings, ये रिंग है, ये तो नीचे और एक ऊपर है, ठीक है। तो एरिया ऑफ बोथ रिंग्स, ठीक है। तो ये बोथ रिंग हमें और इंक्लूड करनी है, तो यहाँ से क्या रहेगा, इनर सी एस से आपका कितना रहेगा, इनर सी एस से आपका यहाँ से आएगा nine six eight, nine six eight plus outer C S से आपका दस छः सौ अड़तालीस और यहाँ पे पॉइंट लग रहा है, ये हो गया, प्लस बोथ रिंग, दो रिंग है तो दो, और एक रिंग का क्या होता है पाई और ये आर स्क्वायर और माइनस are square, ऐसे ये होता है, ये एक रिंग का होता है, दो रिंग है तो दो का कर दिया। अब इनको दो यहाँ से ऐड कर लेता हूँ मैं यहाँ से, तो यहाँ से ये आपका दस छः सौ अड़तालीस है ना, तो यहाँ पे पॉइंट लग रहा है, तो यहाँ से ये नाइन सिक्स एट और ये जीरो, तो यहाँ से एट आ गया और आठ और चार बारह हो गए, ये सात आ गया, ये नाइन हो गया, ये ये आ गया, ठीक है। और ये पॉइंट लग जाएगा one nine seven two, one nine seven two point eight और प्लस, ठीक है। उसके बाद इसको थोड़ा सा और आगे सोल्व करते हैं स्टूडेंट्स। इसमें थोड़ा सा यहाँ पे देख लेंगे, ये सिक्स है तो ये गलती से यहाँ पे जीरो दिखाई दे रहा था, ये सिक्स है आपका, तो ये कितना हो गया छः छः बारह और एक तेरह हो गए, और यह ये जीरो आएगा यहाँ पे, ये दो आ जाएगा, ठीक है। तो ये बीस बत्तीस हो जाएंगे आपके, ये बीस हो जाएगा और ये बत्तीस पॉइंट एट, ठीक है। तो यहाँ पे ये सिक्स था, ये जीरो जैसा दिखाई दे रहा था, तो ये इसको थोड़ा सा इंक्लूड कर लेते हैं यहाँ से। तो नाइन सिक्स एट था ना, यहाँ पे नाइन सिक्स एट ऊपर था, तो ये इसी को इंक्लूड करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ से टू और पाई आपका कितना रहेगा, twenty two by seven multiply. अभी आर स्क्वायर और ये है, तो एक बार मैं क्या करता हूँ, आर प्लस are कर देता हूँ और यहाँ पे आर माइनस are कर देता हूँ, A square minus B square वाली आइडेंटिटी हमने लगा दी है। उसके बाद क्या करते हैं, यहाँ से इसको कुछ कर नहीं सकते, Plus two multiply twenty two by seven, ठीक है। अब इनकी वैल्यू रख देते हैं यहाँ से, तो कितना आएगा two point two plus two और दूसरे ब्रैकेट में two point two minus two, ठीक है। तो ये आपका बीस बत्तीस हो गया पॉइंट एट प्लस ये चवालीस और अपॉन सेवन हो गया, मल्टीप्लाई क्या हो गया, इसको करते हैं तो ये फोर पॉइंट टू आ गया, फोर पॉइंट टू और मल्टीप्लाई कितना आएगा ये जीरो पॉइंट टू आ गया, ठीक है। इसको थोड़ा सा और सोल्व कर लेते हैं, तो ये बीस बत्तीस हो गए पॉइंट एट और plus four four upon seven multiply forty two upon ten कर देता हूँ और ये टू अपॉन टेन कर देता हूँ, ठीक है। अब इसके बाद ये काट देते हैं, यहाँ से काटेंगे तो कितना रहेगा सेवन वन जा और सेवन सिक्स जा, ठीक है। अभी क्या करते हैं, यहाँ से फोर्टी फोर को ट्वेल्व से कर देते हैं, तो यहाँ से मल्टीप्लाई कर देते हैं, फोर्टी फोर को ट्वेल्व से करते हैं तो ये एटी एट आ गया और फोर्टी फोर आ गया, एट आ गया, टू आ गया और ये फाइव आ गया, फाइव टू एट आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये बीस बत्तीस और पॉइंट एट और ये क्या आ गया फाइव टू एट और अपॉन क्या रहेगा यहाँ से टेन इंटू टेन कितने हो गए हंड्रेड हो गए, ठीक है। तो ये आ गया बीस बत्तीस और यहाँ से फाइव पॉइंट टू एट हो गया, ठीक है। अब इसको जोड़ देते हैं, तो जोड़ने के बाद कितना आता है वो देख लेते हैं यहाँ से, तो यहाँ से ही इसको ऐड कर देते हैं, यहाँ से ऐड कर देता हूँ, चलो ये बीस बत्तीस हो गया, पॉइंट एट हो गया और फाइव पॉइंट टू एट, तो यहाँ से जब करते हैं तो एट आ गया, ये जीरो आ गया, यहाँ पे पॉइंट लगे पाँच और सात एक आठ हो गए, यहाँ पे कितना आएगा थ्री आएगा, यहाँ पे जीरो और टू, ठीक है। तो ये आपका आ गया बीस अड़तीस पॉइंट जीरो एट, ठीक है। तो यहाँ से टू जीरो थ्री टू पॉइंट और उसके बाद क्या लिखते हैं हम लोग जीरो एट, सॉरी यहाँ से टू जीरो थ्री एट है, टू जीरो थ्री एट आएगा यहाँ पे, two zero three eight point zero eight, ठीक है। और ये क्या आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, तो इतने सेंटीमीटर स्क्वायर उसका टी एस ए रहेगा पाइप का, ठीक है। टू जीरो थ्री एट है यहाँ पे, two zero three eight point zero eight, ठीक है, स्क्वायर सेंटीमीटर आपका आंसर आ जाएगा। अब स्टूडेंट्स हम अपना होमवर्क देख लेते हैं। तो होमवर्क में क्या करना है, solve exercise thirteen point two in fair notebook, ये आपको एनसीईआरटी कॉर्नर से कर लेनी है एक्सरसाइज, और उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन है वो कल देखेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। Thank you students.